बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस कार्यक्रम में। दर्शकों, आज एक बड़ी खबर आ रही है, वो है साहित्य जगत से। दो दिन पहले साहित्य जगत में एक बहुत बड़ी हलचल हुई है। दर्शकों, आपको बता दें कि नागपुर, जो कि विदर्भ के अंतर्गत आता है, vidarbha_sahitya_sangh ने एक पुरस्कार जाहिर किया, एक पुरस्कार की घोषणा की, जिसमें दलित साहित्य के साथ साथ एक बहुत बड़े साहित्यकार Yaśavanta_Manohar जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा जाना था, उन्हें ये सम्मान दिया जाना था। लेकिन ऐन मौके पर Yaśavanta_Manohar जी ने इस अवार्ड को लेने से इनकार कर दिया, यानी कि इस अवार्ड को ठुकरा दिया। और अवार्ड ठुकराने का कारण भी बहुत ही उल्लेखनीय है।
हा वाङ्मयीन पुरस्कार आहे हे गृहीत धरून होकार दिला होता.
जी हाँ, उन्होंने साहित्य सम्मेलन जो कि उस संस्था जो कि जो उन्हें अवार्ड देना चाहती थी, उस संस्था से अनुरोध किया था कि जब वो मंच पर जाएं तो उस मंच पर सरस्वती की नहीं, सावित्रीबाई फुले या फातिमा शेख की तस्वीर नज़र आनी चाहिए।
पण चौकशी केल्याच्या नंतर vidarbha_sahitya_sangh संघाच्या कार्यकर्त्यांनी हे सांगितलं की तिथे सरस्वतीची प्रतिमा असणारच आहे. आणि माझ्या एकूण जीवनदृष्टीला, माझ्या एकूण वाङ्मयीन जीवनाला
हम वो उन्हें ही वंदन करके वो पुरस्कार ग्रहण करना चाहते थे। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार था, लेकिन जो पुरस्कार देने वाला संगठन है vidarbha_sahitya_sangh, उन्होंने इस, इसके लिए मना कर दिया और मंच पर लगा दी सरस्वती की तस्वीर।
या गोष्टी कधीही मान्य होत नाही. धर्मा धार्मिक गोष्टी साहित्यात आणणं ह्या कधीही गोष्टी मान्य होत नाही. त्या वाङ्मयबाह्य गोष्टी आहेत, त्या धार्मिक गोष्टी आहेत.
और इसे देखकर Yaśavanta_Manohar जी ने उस पुरस्कार को लेने से इनकार कर दिया, यानी कि उन्होंने अवार्ड को ठुकरा दिया।
म्हणून मी साहित्याचा निस्सीम आणि इहवादी मूल्य जाणीवाचा उपासक म्हणून मी
ये बहुत बड़ा कदम माना जा रहा है।
सावी आपल्या सरस्वतीची प्रति.
मैं इस संदर्भ में यह कहना चाहूँगी कि साहित्यकार किसी बंधन को नहीं मानता है।
और लाउट लाउट आ गया। हम्म।
वह अपनी सोच में स्वतंत्र होता है और जिन मूल्यों के प्रति वह समर्पित होता है, अगर वह उन मूल्यों में जीता है तो यह उसका बड़प्पन है। और हम इस तरह से मुझे लगता है कि यशवंत जी ने जो अपनी शर्त रखी थी और उस पर उस पर अगर संस्था नहीं मानती है तो यशवंत जी ने बिल्कुल ठीक किया है। यशवंत जी का ये कहना कि साहित्य धर्म से बिल्कुल अलग होता है, ये एकदम सही बात है। साहित्य समाज की मशाल को लेके आगे चलता है और मश, आ, मशाल का मतलब यही है कि वो हर तरह के जितनी भी कुरीतियाँ हैं,
मशाल का मतलब ही यही है सब चीज़ जला दो।
पाखंड है या और भी तरह के अन्य जो रूढ़िवादिता उसको ख़त्म किया जाए। तो यशवंत जी के आ, के की मैं सराहना करती हूँ इस कार्य की।
आमतौर पर जहां पर बहुत बड़े-बड़े लोग यानी कि बड़े-बड़ी हस्तियां भी बड़े पदों को लेकर या फिर बड़े-बड़े पुरस्कार देकर बहला ली जाती, फुसला ली जाती हैं या फिर उन्हें उनके मार्ग से विचलित कर दिया जाता है, वहाँ पर Yaśavanta_Manohar जी द्वारा उठाया गया ये कदम साहित्य जगत ही नहीं सामाजिक क्षेत्र में भी बहुत बड़ा कदम माना जा रहा है, बहुत सराहा जा रहा है।
Yaśavanta_Manohar मराठी साहित्य के जाने माने चर्चित नाम हैं और मराठी कवि हैं।
उन्होंने vidarbha_sahitya_sangh की ओर से उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाना था, लेकिन उन्होंने उसको अस्वीकार कर दिया है। और उसका कारण ये है कि मंच पे सरस्वती की तस्वीर टंगी थी। उन्होंने पहले मना किया था कि सरस्वती की तस्वीर नहीं होनी चाहिए, लेकिन आयोजकों ने उनकी मांग को दरकिनार करके और सरस्वती की का चित्र लगाया। तो ये एक बड़ा कदम है और यशवंत राव साहब पहले भी इस तरह का काम कर चुके हैं और एज ए शिक्षक एक्टिविस्ट होने के नाते मैं उनके इस कदम का स्वागत करता हूं। और मुझे लगता है कि इससे जो वैज्ञानिक चेतना है, वैज्ञानिक चेतना के प्रसार प्रसार में मदद मिलेगी और रसिस्ट करना चाहिए इस तरीके से। तो शुक्रिया और यशवंत साहब को बहुत बधाई। और मुझे लगता है कि धर्म का स्थान जो है वो ज्ञान के सृजन के क्षेत्र में नहीं है। साहित्य और धर्म को अलग करके देखना चाहिए और इस कदम ने एक कीर्तिमान स्थापित किया है। उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you.
जहां एक ओर सेलिब्रिटीज़, नेता या फिर आईएएस अधिकारी भी, पढ़े लिखे आईएएस अधिकारी भी जो कि बहुजन समाज से आते हैं, सिर्फ बड़े पद के लिए या फिर थोड़ा सा नाम हो जाने के लिए या आ, कुछ अवार्ड के लिए भी मत्था टेकने चले जाते हैं मंदिरों में। वहाँ पर एक साहित्यकार का इस तरह से अंधविश्वास को नकारते हुए अपना अवार्ड ठुकराना बहुत बड़ी बात है।